स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि स्टडी सर्विस जो है वो एक ऑफिशियर ऑनलाइन एकेडमी है यहां पर आप टैट टीजीटी कमिशन नॉन मेडिकल के सभी कोर्सिस को जोइन कर सकते हैं तो चलिए फिर हम इस सीरीज को स्टार्ट करते हैं आउखोर है को बिया सिर्शिय यहांता जूंच जो हैं हारे पास physical your नुट्रियर ठीकि है आपके पास यहां हो फोर ऊँवर्हण और अर्ट यह आपके जो है सिरीज में connected है ठीक है तो इसका यह मतलब हुआ कि आपके पास जो है एक circuit है ठीक है और आपके पास जो है resistance जो है इस तरह से series का मतलब होता है horizontally connected होना ठीक है तो यह जो है आपके पास two ohm हो गया यह four ohm है और यहां पे जो है अधिश्य लगा हुआ ठीक है यह आपके पास जो है बैट्टरी हो गई इस तरह से जैसे आपका पूरा circuit diagram होता है उस तरह से यहां पे आपके पास जो है given है तो यहां पे जो है जैसे आपको पता है क्रण्च वह पॉजितिफ टू-टा बात करेंगे बहुत कि अक्डिके इस तरह से क्रन्च और और होरा होकर क्कर्णप ऑェ इस तरह है क्रण्च और फ्रेजेटीज रिप्रेसेंटिटट बाय आई ठीक है तो यहां पे यहां पे जो है डास करेंगे वह तो रेजिस्टेंस के फॉर्मूले की बात करेंगे तो रेजिस्टेंस इन सीरीज का फॉर्मूला होगा आपका R1 plus R2 plus R3 plus so on, जितने भी आपके पास resistance given होगे, ठीके, तो इस तरह से जो है, हमारे पास first resistance जो है, वो आपके पास 2 दिया हुआ है, ठीके, second one जो है, four, और last one जो है, आपके पास 10, तो जो है, ये total जो हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 60 ohm, ठीके, तो option number third जो है, हमारी क्या हो जाएगी, correct, ठीके, I hope आपको ये clear हो गया होगा, इसके बाद जो हम, second कर, देखने हैं, question, second function है, sound wave has a frequency of 2 hertz, ठीके, इट मीज देख, आपके पास sound wave है, ठीके, जिसकी frequency, frequency is denoted by new, इस तरह से new, ठीके, ठीके, तो frequency is denoted by new, equal to 2 hertz, hertz is the SI unit of frequency, ठीके, and wavelength, तो wavelength is denoted by lambda, ठीके, और जो wavelength है, वो जो है, आपके पास कितनी given है, hundred centimeter, ठीके, तो यहाँ पे, जो है, light के case में, जो है, angstrom होती है, ठीके, और आपकी, जो है, sound के, waves के case में, जो है, centimeter होती है, SI unit, ठीके, तो यहाँ पे, आप यह देखेंगे कि, find the speed, it means, आपको speed जो है, निकालनी है, तो speed का formula, जो है, मेरे पास क्या होता है, frequency into wavelength, तो आपको यहाँ पे दिख रहा है, क्या आपके पास यहाँ पे frequency भी given है, और wavelength भी given है, ठीके, तो frequency जो है, मेरे पास, यहाँ पे, वो कितनी है, है अगर में हम इसकी बात करेंगे तो यह कितनी हो जाएगी टू जो है मिटर पर सेकिंड जो है यह आपकी हो जाएगी तो ऑप्शन नमबर थर्ड जो है हमारी यहां पर क्रेक्ट ऑप्शन हो जाएगी अधर पॉड़ मिटर से खाइग है कहा थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं थर्ड क्वेश्चन है आपके पास इसककी बात करें तो फॉर्ड होगा घ्र हो जाएगी वेक्टर कि इसको देखते हैं की कैसे होती है एक साहीस का फर्मला होता है एक स publishers तो इसकी यूनिट होती है मिटर पर सेखिंड स्केयर ओख छो मिटर कि तो me पता चरह रहा है acceleration में आपके पास क्या आ रहा है velocity जो है वह क्या है इस्के पास जो है दोनों चीजे है जो है direction भी होती है और magnitude भी होता है that is why जो 4 से वो आपकी क्या हो जाएगी एक vector quantity तो option number 2 जो है वो आपका correct option हो जाएगा next question की तरफ move करते हैं I know आपको इसने questions यह मोंगे 4 question जो है हमारे पास the angle between two equal vector ठीक है कि दो equal vector के बीच में जो Angle Create होता है यह आपके पास vector है टीक है कि a vector हो गया यह भी vector हो गया कि से आपके पास ठीक है तो अप्शन है फर्स बन है स्यकिंद इंफिनाइट होगा या इंफिनिटी होगा ठीक है और थाड़ ऑफिशन है दीर Онपशन है और पोर्फ उन है नौ यहाँ पर जो अप्शन बढ़र है वो प्रेक्ट वह जाएगा क्यों क्यों कि जो एंगल होता है व और अगर इसकी direction की बात करें तो भूब भी क्या होगी same होगी और same ही इसकी क्या है आपकी length है क्योंकि यहां पर लिखा हुआ है equal that is why जो है आपका जो है इसके बीच में जो angle होगा वो कितना होगा zero तो यहां पर बात है कि distinctive color of eye is due to तो भी कि जो हमारी eyes का color होता है आपने देखा होगा कि हमारी eyes में जो है different colors होते हैं कि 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 i किसी की आइस का कलर ग्रे ब्लैक होता है तो मैक्सिम जो है ब्लैक फिर्ट जो है डेखने को मिलता है आइस का कलर ठीक है तो यहां पर बात है कि डिस्तिंक्टिव अपाइख कर देता है कंसा पार्थ हग इस आईरिस सट आप्ष्ण जो है वह को परेक्ट मुड़कों को जाएगी बात करते हैं आइरिस क्या होता है गए एक कलर रिंड है जो हमारी फ्लिए ब्लू ब्राउन ग्रेट इस तरह की डिफ्रेंट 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 होती है अगर हम बात करें कि जो यह आईस को जो है तो यह आपका मेलनिल फ्लाइण हमारी क्वांटटी कम होती है तो हमारी आइस में जू है ब्रीन कलर के जो है आपने देखी होगी किसी-किसी क्या ग्रीन या ब्लू कलर की होटी है तो वह जो है मैलनीन की वज़े से होती है ठीक है मैलनीन की क्यों जो है तो तो उप्शेच नंबर जो है इस्टेंट जो है वह वह आपका हो जाएगा now move next question question number six the momentum of our body of mass 10 kg ठीक है first of all momentum ठीक है momentum is denoted by small v ठीक है तो momentum का जो हमारे पास formula होता है momentum का formula जो है वो है हमारा mass into velocity m into v ठीक है the product of the mass into velocity ठीक है तो यहां पर आपके पास momentum of a body तो mass आपके पास कितना गीवन है 10 kg और velocity कितनी है आपके पास 2 meter per second ठीक है तो मैं यहां से जो है momentum निकाल सकती हूं easily क्यूंकि हमारे पास जो है term given है ठीक है तो mass कितना है 10 वेलोसिटी आपके पास है 2 तो इट मींस यह होगी आपकी 20 और यहां पर बात करें mass unit हो गई kg ठीक है और velocity की unit होती है meter per second तो option नंबर जो है आपके पास second जो है वो correct हो जाएगी 20 kg मिटर पर second आपको यहां तक आपको clear हो गया होगा next question को देखते है question number seven question number seven जो है हमारे पास which wave cannot be polarized ठीक है कि कौन सी यह option से कौन सी वेव जो है वो पॉलराइज नहीं है ठीक है नहीं हो सकती है cannot be polarized ठीक है फिर्स्ट अफॉर्ट भॉन भी है डिस्कस्ट अबाउट था पॉलराइज ठीक है तो